Hello everyone, welcome back to my channel. Friends, आज की इस वीडियो में हम बनाने वाले हैं designer model blouse और इसे बनाने के लिए हमने यहाँ पर फैब्रिक भी ले लिया है। तो दोनों फैब्रिक हमने हाफ हाफ मीटर लिए हैं, एक सैंटून फैब्रिक लिया है और एक मैन फैब्रिक जो है हमारा वो लिया है। लाइनिंग हमको वन मीटर लेना है, तो इसकी Cutting सबसे पहले हम पेपर पर करने वाले हैं। टोटल लेंथ हमें यहाँ पर 14.5 इंच रखनी है, वन इंच इसमें प्लस करेंगे मार्जिन का, 15.5 इंच लेना है। शोल्डर लेंगे हम 5.5 इंच और आर्म होल यहाँ पर हमें लेना है 5.75 इंच। ये हम बना रहे हैं 34 साइज़ का, उसका फोर्थ पार्ट 8.5 इंच और 2 इंच मार्जिन। वेस्ट 28, उसका फोर्थ पार्ट लेना है 7 इंच, 2 इंच डार्ट के लिए और 2 इंच मार्जिन के लिए लेना है। साइड से लाइन को हम ड्रॉ करेंगे, 1 इंच से आर्म होल के साइड पे गोलाई देनी है। यहाँ पर टक्स पॉइंट लेना है हमको 10 इंच पर, यहाँ से हम मार्क करेंगे 3.5 इंच पर और यहाँ से 3 इंच। डार्ट हमें 2 इंच की लेनी है और इस तरीके से शेप देना है। ये शेप दे दिया है। अब दोनों लाइन को मेज़र करेंगे और इसको बराबर करेंगे। यहाँ पर हमें नेक की वीथ रखनी है 2.75 इंच, लेंथ हम इसकी रखेंगे यहाँ पर 7.5 इंच और इस तरीके से शेप दे देना है। शेप देने के बाद यहाँ पे हम 2.5 इंच पर मार्क करेंगे बेल्ट के लिए। अब यहाँ से हमें मार्किंग करनी है 3.5 इंच पर और यहाँ से हम मार्क करेंगे 3.5 इंच पर। इस तरीके से शेप देना है। तो ये दोनों शेप हमने यहाँ पर दे दिए हैं। इसके बाद यहाँ पर अगर आप चाहें तो इसको थोड़ा सा कम भी कर सकते हैं, हाफ इंच जितना कम कर दिया है मैंने और इस तरीके से शेप दे दिया है। इसको हम इस तरीके से कट कर देंगे। यहाँ पर भी इसको कट कर देना है और यहाँ पर ये बेल्ट और डार्ट दोनों कट करनी है, तो बेल्ट का थोड़ा सा शेप हमें देना है इस तरीके से। सेंटर में हमने 1 इंच का गैप रखना है।
ये देखिए, इस तरह से हमें इसे माइनस कर देना है डार्ट को। यहाँ पे मार्जिन ऐड करना है, यहाँ पर भी और इसमें भी, और ये जो डार्ट है इसमें भी हमें मार्जिन ऐड करना है। तो अभी हम लाइनिंग फैब्रिक पर इसको कट करेंगे तो देखेंगे कि हमने कहाँ कहाँ पर इसमें मार्जिन ऐड किया है। तो देखिए यहाँ पर हमने मार्जिन ऐड कर लिया हाफ इंच ऊपर, ठीक है। यहाँ पे हमें दो पार्ट्स कट करने क्योंकि इसमें हम पैड लगाएंगे और नीचे की साइड भी हमने मार्जिन लिया है और बेल्ट में भी हमने ऊपर के साइड पे मार्जिन लिया है। तो जहाँ पे आपको चौक डबल दिख रही है वहाँ पे हमने सिर्फ इसमें मार्जिन ऐड किया है और बाकी हमने मेन फैब्रिक को इसको कट कर दिया है। तो जो फ्रंट वाला पार्ट है बेल्ट को छोड़कर अपर पार्ट जो दोनों है उसमें आपको डबल लाइनिंग यूज़ करना है क्योंकि इसमें हम पैड लगाएंगे। और अगर आप चाहें तो ये जो ऊपर वाला पार्ट है इसमें आप एक ही लाइनिंग यूज़ कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर दो लाइनिंग यूज़ की है और सेंटर वाला जो पार्ट है उसमें आपको दो ही लाइनिंग यूज़ करनी क्योंकि उसमें हमें पैड अटैच करना है। यहाँ पर इस तरह से रखकर हमें इसमें कट लगाना है और नेक को पलट देना है। ये देखिए इस तरह से हमने इसको स्टिच किया। एक लाइनिंग के ऊपर हमने इसको स्टिच कर लिया। अब ये जो ऊपर वाला नेक है इसको हम स्टिच करेंगे। इसको भी कट वगैरह लगाकर इसको पलट देना है और साइड से स्टिच भी कर लेना है। बाकी साइड से भी स्टिच करना है। अब इस वाले पार्ट को हम इसके ऊपर रख कर स्टिच कर देंगे। तो जो ओपन पार्ट था उसको पहले हम स्टिच कर लेंगे, फिर हमें इसमें अटैच कर देना है नीचे वाला पार्ट को।
ये देखिए इस तरह से हमने यहाँ पर डिज़ाइन सॉरी टक्स लगा दिया है। लाइनिंग को लाइनिंग के साथ स्टिच करेंगे। ये देखिए अब इसमें हम पैड अटैच करेंगे। सेंटर पर एक प्लस का साइन बनाना है और इसको उसके ऊपर रखना है इस तरीके से और इसे स्टिच कर देना है जहाँ पर हमारा वन टक स्टार्ट हुआ है। ये देखिए इस तरह से, तो ये हमारा इस टाइप का आ जाएगा। अब साइड से हम इसको स्टिच कर देंगे। सभी साइड से स्टिच कर देना है और एक्स्ट्रा फैब्रिक कट करना है इसका। तो ये देखिए हमने इसको स्टिच कर लिया है। अब नीचे के साइड का जो बेल्ट है उसको स्टिच करना है। तो पहले बेल्ट पर जहाँ पे हमने इसको एक्स्ट्रा लिया वहाँ पे इस तरीके से मार्क करेंगे। इसको ऊपर के साइड से फोल्ड कर देना है। तो उससे पहले हमें मेन फैब्रिक जो है उसको हम कट कर देंगे जो एक्स्ट्रा रहेगा। इसको हम यहाँ से फोल्ड करेंगे। रॉन्ग साइड पर रखकर इसको स्टिच करना है। सेम इसी तरीके से दूसरे साइड से भी स्टिच करेंगे।
यहाँ पर भी हमें इसे स्टिच करना है। ऊपर के साइड से हमने इसको फोल्ड करते हुए स्टिच नहीं किया, हमने नॉर्मली स्टिच किया क्योंकि इसके ऊपर हम लेस लगाने वाले हैं। और अगर आप लेस नहीं लगा रहे हैं तो आप इसको फोल्ड करके स्टिच कर सकते हैं। तो देखिए ये पार्ट हमारा कंप्लीट हुआ। अब हमें यहाँ पर लेस लगा देनी है सभी साइड पर। ये देखिए नेक पर हमने लेस लगा दी। अब जो नीचे वाला नेक है उस पर भी हमें लेस लगा देनी है। बेल्ट पर भी हमने लेस लगानी है। ये देखिए तो शेप देकर हमने इसमें लेस भी लगा दी है। साइड से एक स्टिच और करना है। तो ये देखिए हमारा यहाँ पर ब्लाउज़ कंप्लीट हो गया है और कुछ इस टाइप से इसकी फिनिशिंग आ रही है। अब बस नीचे के साइड पर हमें पट्टी लगाकर थोड़ी सी डिज़ाइन और बनानी है। तो पट्टी की जो विड्थ है वो हमने टू इंच की रखी है। अंदर के साइड से फोल्ड करते हुए स्टिच करना है। यहाँ पर हमें हम 2.5 इंच का एक कट लगाना है और हाफ इंच जितना इसको कट कर लेना है बस। अब यहाँ पर हम एक पट्टी लगाकर इसको स्टिच करेंगे। नीचे के साइड से भी पट्टी को एक्स्ट्रा रखना है।
को अंदर के साइड फोल्ड कर देंगे पट्टी को। फ्रेंड्स, तो हमारा ये ब्लाउज़ बनकर कंप्लीट हो गया है। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को Subscribe ज़रूर करिएगा। Thank you.